दोस्तों आप सभी को नमस्कार, कैसे हैं आप? मैं Raj Gupta, founder of Raj Mehandi designer का बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपनी इस ब्राइडल मेहंदी की क्लास में। गाइस आज की ट्रेनिंग बहुत ही खास, बहुत ही स्पेशल है, क्योंकि आज हम आपको सिखा रहे हैं लाइव ब्राइडल मेहंदी के मेहंदी कैसे लगाते हैं, आई I mean mean, दुल्हन के मेहंदी कैसे लगाते हैं, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। गाइस सबसे पहले हमने डाली है आउटलाइन, दो बार दिए हैं स्मॉल सर्कल, फिर दिया है राउंड सर्कल, उसके ऊपर स्मॉल सर्कल, फिर बनाए हैं ड्रॉप्स के डिज़ाइन, जो कि मेरा फेवरेट फ्लावर है, इसको बोलते हैं रोज़ फ्लावर। और उसके बगल में एक राउंड सर्कल दिया है, उसके ऊपर दिए हैं स्मॉल सर्कल, अगेन तीन बार दिए हैं drops, one two and three, उसके ऊपर दिए outline, again drops and again drops and again drops. इसके ऊपर फिर हम देंगे आउटलाइन। का सारा गेम फिनिशिंग का है, जो भी डिज़ाइन बनाएं बहुत ही प्यार से, बहुत ही फिनिशिंग से बनाएं, जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करनी है, ठीक है। अगेन हमने राउंड सर्कल दिया है, उसके ऊपर स्मॉल सर्कल, फिर हमने ये ड्रॉप बनाए हैं first second and third and fourth, उसके ऊपर हम बना रहे हैं आउटलाइन। एक एक लाइन की क्लैरिटी एकदम परफेक्ट होनी चाहिए और फिनिशिंग से आनी चाहिए। जब आप ड्रॉप बना रहे हैं तो कोशिश करें हर एलिमेंट के बाद, हर ड्रॉप के बाद अपनी कोन को क्लीन जरूर करते रहें, तभी गाइस फिनिशिंग आएगी। अब देखिए आपको हम दिखाते हैं ओवरऑल लुक। ये हमारी ब्राइडल है, मतलब दुल्हन है, जिनके मेहंदी हम लगा रहे हैं। और ये हमने दिए आउटलाइन, आउटलाइन का स्ट्रक्चर दिया है, फिर नीचे से हमने आउटलाइन ऊपर की तरफ ले गए, ये बना दिया है पिकॉक का डिज़ाइन, मतलब मेहंदी में ओपनिंग में लग रहा है पिकॉक का डिज़ाइन। ये बना दिया हमने पिकॉक की चोंच, ऊपर बनाई है गोल गोल आइस, ये बना दी हमने अंदर की फिलिंग, दो आउटलाइन, तीसरी आउटलाइन, चौथी आउटलाइन। इसके बाद कोन को क्लीन किया है, again outline and again outline and again outline. इसको करने के बाद कोन को जरूर क्लीन करते हैं ताकि आपकी फिनिशिंग बनी रहे। स्मॉल सर्कल देंगे हम दो बार। एक एक लाइन को हमें परफेक्टली ड्रॉ करना है, चाहे वो स्मॉल सर्कल हो, आउटलाइंस हो या एलिमेंट हो, और कोन को क्लीन करते रहना। गाइस ये बनाए हमने बॉक्स के डिज़ाइन, एक एक बॉक्स को बहुत ही अच्छे से दिया है, और अगर आपको लगे कि बहुत ही हल्का दिया है तो थोड़ा सा उसको अगेन डबल कर सकते हो। इसके बाद हमने दिया है साइड में स्मॉल सर्कल, जस्ट उधर भी हम बनाएंगे स्मॉल सर्कल, और जो हमने फ्लावर के ऊपर आउटलाइन दी थी उसके ऊपर भी हम बना रहे हैं स्मॉल सर्कल। एक एक स्मॉल सर्कल को फिनिशिंग से बनाएं। गाइस देखो स्मॉल सर्कल क्या होता है ना, मेहंदी का एक बैकबोन है। जब आप स्मॉल सर्कल को फिनिशिंग से लगाओगे, बनाओगे, तो आपकी क्लैरिटी ऑटोमेटिकली आएगी और आपका पैटर्न अकॉर्डिंग टू बाकी पैटर्न से अलग लगेगा, डिफरेंस। अभी आपको पूरा एग्जांपल दिखाएंगे, कोन को क्लीन करते रहें। यहाँ जगह बहुत कम है, इसीलिए इसके अंदर हम कर रहे हैं बारीक फिलिंग। राउंड सर्कल दिया है, इसको ऊपर हमने दिया है स्मॉल सर्कल, जहाँ जगह मिल रही है वहाँ पर हम राउंड सर्कल दे रहे हैं, इधर भी राउंड सर्कल है एंड इधर भी राउंड सर्कल। तो ये पूरा क्लियर हो गया। अब हम कोन को तो क्लीन कर रहे हैं, कोन को क्लीन जरूर करना है एवरी टाइम, एवरी मोमेंट। अब यहाँ पर हमने बनाई है तीन leaf, first second and third, पहली लेफ्ट फिर राइट फिर ऊपर, बीच में हमने दे दी लेयर, बाकी जो जगह बची थी वहाँ पर हमने इसको कर दिया है बोल्ड। एक एक लाइन को हम परफेक्टली बोल्ड करेंगे। अब गाइस बात करते हैं अपर पार्ट की, जहाँ पर इसकी आंख है, उसको हम पूरा करेंगे बोल्ड। और जब आप बोल्ड करें ध्यान रखें कि आपका जो स्ट्रक्चर है वो ख़राब नहीं होना चाहिए। जब आप स्ट्रक्चर को पहले कवर अप करते हो और उसके बाद फिलिंग करते हो तो गाइस बहुत ही अच्छी फिनिशिंग निखर के आती है और आप भी मेरी तरह मेहंदी लगा सकते हैं। ये दुल्हन का हाथ है जो कि हम लगा रहे हैं और ये ओपनिंग का डिज़ाइन है जो कि बहुत ही सुंदर डिज़ाइन है। इसका जो लुक आता है बहुत ही प्रिटी आता है, ठीक है। अब जो इधर स्पेस बचा हुआ है यहाँ पर हमने एक बड़ा ड्रॉप दिया है, फिर छोटा ड्रॉप दिया है, फिर छोटा ड्रॉप दिया है। तीन ड्रॉप देने के बाद जो जगह है वहाँ पर हमने आउटलाइन देखी बनाई है गाइस एक लीप का स्ट्रक्चर। इसके अंदर आप चाहें तो लीप का डिज़ाइन भर सकते हैं, नहीं तो मधुबनी या बारीक फिलिंग। देखो बारीक फिलिंग करोगे तो हाथ के अपर का भाग है वहाँ हमेशा कलर कम आता है। कोशिश करें जब भी आप हाथ के ऊपर मेहंदी लगाते हैं गाइस एल्बो की तरफ, तो वहाँ पर थोड़ा सा बोल्ड डिज़ाइन दें। इससे क्या होता है कि देखो कलर जब आप बोल्ड डिज़ाइन दोगे कलर अच्छा आता है, क्योंकि जनरली क्या होता है ना ऊपर कलर बहुत कम आता है। जितना आप कलाई से ऊपर की तरफ बढ़ते रहेंगे उतना आपके हाथ पे कलर कम आएगा। फिर आपके क्लाइंट बोलेंगे कि इसमें कलर नहीं आया। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके ब्राइडल को कलर आए, आपके क्लाइंट को अच्छा कलर आए, तो गाइस आपको डिज़ाइन एकदम परफेक्टली डालना है। कोशिश करें थोड़ा सा मोटा डिज़ाइन डालें, सर्दी का टाइम है, गर्मी का टाइम है तो भी मोटा डिज़ाइन डालें ताकि आप जो बना रहे हैं वो दिखे, ठीक है। अब उसके बाद पिकॉक को बनाने के बाद हमने दिए हैं लेयर्स। एक एक लेयर्स को फाइन तरीके से ड्रॉ करना है। पहली बड़ी लेयर, फिर छोटी लेयर, फिर छोटी लेयर, फिर छोटी लेयर। उसके बाद जो जगह मिली वहाँ पर हमने बोल्ड आउटलाइन दी है, अंदर स्मॉल सर्कल दिए हैं, राउंड सर्कल दिया है, again small circle and again round circle and again round circle with dots. एक एक लाइंस को, एक एक एलिमेंट को, एक एक डिज़ाइन को आपको फिनिशिंग से ड्रॉ करना है। ऐसे मेहंदी लगाओ कि आपको लगे कि यार इनकी मेहंदी इस लेवल की लगानी है क्लाइंट को कि ये मुझे आगे बहुत सारी बुकिंग्स दें। तो वो आपको बुकिंग्स ऑर्डर तभी देंगे आगे के जब आप अपने कस्टमर को बहुत ही अच्छे से सर्विस देंगे। इस बात का ध्यान रखें। अब हम दे रहे हैं आउटलाइन। एक एक आउटलाइन को परफेक्टली ड्रॉ करनी है। जो ये आउटलाइन इसको हम कर देंगे बोल्ड, एकदम बोल्ड, ताकि हमारा जो अपर का भाग है, मतलब जो एल्बो की मेहंदी है, वो एकदम अलग हाईलाइट हो। उसके नीचे हम देंगे सिंगल आउटलाइन ताकि दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस आपको दिखाई पड़े। इसको बनाने के बाद गाइस हम बनाएंगे स्मॉल सर्कल के डिज़ाइन। एक एक स्मॉल सर्कल को आपको फिनिशिंग से ड्रॉ करना है और कोन को क्लीन करते रहें। ये ना हो कि आप कोन क्लीन नहीं कर रहे हैं, इससे क्या होगा आपकी क्लैरिटी डाउन हो जाएगी। गाइस इतनी बारीकी से मैं आपको इतनी इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, इतनी वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। गाइस जिन्होंने अभी तक ट्रेनिंग को लाइक नहीं किया वो लाइक कर दें। जो लोग चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर लो यार, इसी चैनल पे हमारी बहुत सारी ट्रेनिंग्स आती रहती हैं। अगर आपने ट्रेनिंग को शेयर नहीं किया तो गाइस शेयर जरूर करें, क्योंकि आपकी तरह और भी लोगों की ज़िंदगी बदल सकती है ट्रेनिंग, क्योंकि बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो है। गाइस मैं कोशिश करता हूँ कि टफ से टफ डिज़ाइन मैं आपको बहुत ही आसानी से गाइड करूँ। ये बना रहे हैं हम ढोल शहनाई। ढोल के लिए सबसे पहले हमने एक ढोल का स्ट्रक्चर दिया है, देन बाजू में भी हमने स्ट्रक्चर दिया है, उसके ऊपर हम दे रहे हैं आउटलाइन, इधर भी आउटलाइन। अब ये बनाई हमने सहनाई। सहनाई के लिए एक लाइन ऊपर की तरफ ले जाएं, दूसरी लाइन नीचे की तरफ ले जाएं और बीच में आप इसको अच्छे से कवरअप कर दें। देन उसके एंड में भी छोटी सी आपको आउटलाइन देनी है, दो आउटलाइन देके उस, उसको आपने ज्वाइन कर देना है। कोन को क्लीन करते रहें। इसकी हम कर रहे हैं बारीक फिलिंग जो सहनाई है, और इसमें हम बना रहे हैं स्मॉल सर्कल। गाइस जिस तरह से मैं गाइड कर रहा हूँ और जिस तरह से बना रहा हूँ, इसी तरह से आप भी बनाइए। यकीनन गाइस आप भी बना सकते हैं। अगर आपको लगे कि सर मैं नहीं बना पा रही हूँ या मुझसे नहीं बन रहा है, तो गाइस ट्रेनिंग को बार बार रिपीट करें, बार बार देखें, तब तक देखें जब तक आपके समझ में ना आए। कहते हैं ना, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, ठीक है। इसी प्रकार से जब तक आप ट्रेनिंग को समझ ना लें, लगा ना लें, तब तक ट्रेनिंग को छोड़ना नहीं है, ठीक है। ट्रेनिंग जीवन में बहुत इंपॉर्टेंट है, सीखना बंद तो जीतना बंद, ठीक है। अब आपको चारों तरफ स्मॉल सर्कल देने हैं। अभी हमने एक आउटलाइन दी है, देन अपोजिट आउटलाइन दी है, फिर दो आउटलाइन दिए, फिर दो आउटलाइन दिए। ये आउटलाइन इसलिए दे रहे हैं हम ताकि जो इसका आउटलाइन का स्ट्रक्चर है, बीच वाले स्ट्रक्चर को हम बोल्ड करें और जो दूसरी आउटलाइन है वो हाईलाइट करें। कैसे? वो ऐसे, जैसे हमने मान लीजिए इधर भी बनाया सेम पैटर्न और उधर भी बनाया, ठीक है। अब बीच वाली हम आउटलाइन को करेंगे बोल्ड। देखो बीच वाली बोल्ड किया, एक एक लाइंस को परफेक्टली ड्रॉ करना है, देन इसके बाजू वाली को भी बोल्ड करना है, लेकिन एक आउटलाइन छोड़ के, तभी आपका ये पैटर्न हाईलाइट करेगा, अदरवाइज ये हाईलाइट नहीं करेगा। जब भी आप कोई भी एलिमेंट बनाते हैं, लाइक ब्राइडल हो, नॉन ब्राइडल हो, मॉडर्न हो या अरेबिक हो, कोशिश करें फिनिशिंग से बनाएं, जल्दबाजी नहीं करनी है, थोड़ा टाइम एक्स्ट्रा दे दो, पाँच से दस मिनट, लेकिन आपकी क्वालिटी में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए, ठीक है। क्योंकि कस्टमर भगवान होता है, कस्टमर भगवान का स्वरूप है। जितनी अच्छी सर्विस आप उनको दोगे उतना ही अच्छा आपको रिवर्ट मिलेगा, इस बात का आप ध्यान रखें। जो बाकी का गाइस एरिया था उसको हमने बोल्ड किया है। बोल्ड करने के बाद आपको स्ट्रक्चर से आउटलाइन देनी है, ठीक है। कुछ इस तरह से एक एक आउटलाइन को आपको परफेक्टली ड्रॉ करना है। जब आप आउटलाइन को परफेक्टली ड्रॉ करते हैं तो आपके पैटर्न की फिनिशिंग अलग ही नज़र आएगी यार, अलग ही दिखेगी। बस कोशिश करें जो भी आप स्ट्रक्चर बनाते हैं, जो भी आप पैटर्न बनाते हैं, और जब उसको आप आउटलाइन से कवर करते हैं थोड़ा सा गैप होना चाहिए, इसलिए ताकि आपने जो बनाया है वो एटलीस्ट दिखे, ठीक है। अब जो बाकी का एरिया है इसमें हम बनाएंगे स्मॉल सर्कल। चारों तरफ आपको स्मॉल सर्कल फिनिशिंग से ड्रॉ करना है। और गाइस बहुत टाइम से मेरी ट्रेनिंग नहीं आ पा रही थी, सम रीजन, थोड़ा सा मैं बिजी भी था, थोड़ा सा डिस्टर्ब भी था, इसीलिए मेरी ट्रेनिंग नहीं आ पा रही थी। लेकिन गाइस प्रॉमिस कर रहा हूँ, फरवरी में आपको कंटिन्यू ट्रेनिंग मिलेगी। जो लोग चाहते हैं कंटिन्यू मेरी ट्रेनिंग से जुड़े रहना और बने रहना, तो गाइस सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, नीचे दिए गए बेल आइकन के प्रेस बटन को प्रेस कर लें ताकि हमारे वीडियो की हर एक इन्फॉर्मेशन और वैल्यूएबल नोटिफिकेशन आप तक आए। ठीक है, मेरा नहीं गाइस, आपका अपना चैनल है, इसको ढेर सारा प्यार दें, सपोर्ट करें और ट्रेनिंग को शेयर ज़रूर किया करें ताकि आपकी तरह और भी लोगों की ट्रेनिंग काम आ सके। ठीक है, ये बनाने के बाद नीचे हम दे रहे हैं आउटलाइन। नीचे आउटलाइन बनाने के बाद जो जगह है, सबसे पहले स्मॉल सर्कल दें इसलिए ताकि जो हमने पैटर्न बनाया है, जो भी हमने पैटर्न ड्रॉ किया है, वो उसकी खूबसूरती एक अलग ही लेवल पे उभर के आए। हमने यहाँ पर बनाई गाइस तीन आउटलाइन। तीन आउटलाइन इसलिए ताकि हम बीच वाली आउटलाइन को बोल्ड कर सकें। जब बीच वाली आउटलाइन बोल्ड होगी तभी हमारा जो ये पैटर्न है हाईलाइट करेगा। जैसे एग्जांपल के तौर पे जो हमने एल्बो की तरफ पिकॉक बनाया, देखिए बीच में अगर हम आउटलाइन नहीं डालेंगे तो ये पूरा मिक्स हो जाएगा। ठीक है, मिक्स ना हो इसीलिए हम आउटलाइन देते हैं और इससे क्या है, पैटर्न की खूबसूरती भी निखर के आती है। ठीक है, स्मॉल सर्कल बनाने हैं, एक एक स्मॉल सर्कल को आपको फिनिशिंग से ड्रॉ करना है। और गाइस आप सभी के दुआओं और आशीर्वाद से मेरे इंस्टाग्राम पे वन मिलियन फॉलोवर कंप्लीट हो चुके हैं। आपको मैं दिल से धन्यवाद करता हूँ, दिल से आपके लिए प्यार देता हूँ। जितनी जितनी आपको मैं धन्यवाद करूँ, जितना thank you कहूँ, उतना कम है। और आपने अगर मेरे इंस्टाग्राम को फॉलो नहीं किया है, इंस्टाग्राम का मेरा हैंडल है at the rate Raj Mehandi designer, R A J M E H A N D I D E S I G N E R. जाके सब्सक्राइब कर लो, उसको ढेर सारा प्यार दो। वहाँ पर आपको रील्स मिलती रहती हैं और बहुत सारी फ़ोटोज़ मिलेंगी जो कि मेहंदी से रिलेटेड होती हैं। ठीक है, अब जो ये जगह है गाइस, इसको हम बारीक फिलिंग से पूरा फिल करेंगे। बारीक फिलिंग के बाद इसमें हम बनाएंगे मधुबनी। एग्जाम्पल के तौर पे हमने इसमें दिया राउंड सर्कल, ये बॉक्स के डिज़ाइन दिए हैं, लेफ्ट और राइट में हमने दिए लीप, बीच में दिए है लेयर। और जो भी आप एलिमेंट बनाते हैं, स्ट्रक्चर दे रहे हैं गाइस, वो फिनिशिंग से बनाएं। सारा गेम फिनिशिंग का है, चाहे ब्राइडल हो या फिर नॉन ब्राइडल हो। सोचो गाइस, जब मेरी तरह आप भी बहुत ही सुंदर मेहंदी लगाएंगे तो आपको लोग किस नज़र से देखेंगे और आपका भी आपके क्षेत्र में, आपके शहर में, आपके सिटी में, आपके गांव में नाम ज़रूर होगा। ये मेरी दिल से शुभकामनाएं आपके लिए हैं। आप इसको बहुत ही अच्छे से अटेंड करें ट्रेनिंग को, और जो चीज़ समझ में नहीं आ रही है उसको बार-बार रिपीट करें। यार ये आपका अपना चैनल है, ठीक है। और जो भी आप स्ट्रक्चर बनाते हो, स्ट्रक्चर को एकदम खुल के देना है, मतलब खुल के दोगे तो खिल के आएगा। जब आप उसको बड़ा बनाओगे तो उसका लुक अलग ही लेवल पे नज़र आएगा और उसकी क्लैरिटी है वो अद्भुत लगेगी। जो स्ट्रक्चर के बाकी का जो पार्ट है उसको आपको करना है बोल्ड, बहुत ही ईजी से। देखो ये थोड़ा सा मैंने इसको पीछे वाला पार्ट आगे ज्वाइंट कर दिया है ताकि आप dholshehnai को अच्छे से समझ पाएँ। तो गाइस देख रहे हो कितना प्यारा इसका लुक आ रहा है, ठीक है। आपकी अपनी क्या राय है कमेंट्स करके ज़रूर बताएं और कमेंट करें गाइस आज का पैटर्न वाकई में आपके लिए वैल्यूएबल है या नहीं है, नॉलेजेबल है या नहीं है। अगर आप चाहते हैं इसी प्रकार के बहुत ही प्यारे प्यारे वीडियो ब्राइडल हो या नॉन ब्राइडल हो या ब्राइडल मेहंदी के पैर हो, बैक का डिज़ाइन हो या फ्रंट का डिज़ाइन हो, आपको मैं समझाऊं, आपको मैं बताऊं, तो गाइस कमेंट करके अपनी राय, अपना ओपिनियन ज़रूर शेयर करें। बहुत ही सुंदर वीडियो है, बहुत ही सुंदर ट्रेनिंग है। आपकी अपनी क्या राय है वो जानना है मुझे, ठीक है। और जो आप स्ट्रक्चर बनाते हैं, जो आप मधुबनी बना रहे हो, उसके अंदर इसको हाईलाइट करने के लिए, इसकी खूबसूरती और बढ़ाने के लिए इसके अंदर गाइस आप बनाएं सेट का डिज़ाइन। ओवरऑल गाइस मेरा हाफ हैंड कंप्लीट हो चुका है। थोड़ा सा मैंने इसको फास्ट किया है ताकि मैं आपको समझा सकूं। बाकी चीज़ें मैंने आपको गाइड ऑलरेडी करी रखी हैं। अगर आपको लगता है इसमें से कोई ऐसे पैटर्न्स हैं जो आपको नहीं आते हैं बनाने, तो गाइस कमेंट करें ताकि मैं आगे की जो ट्रेनिंग है वो उसके पर्पस में और लेके आऊँ, ठीक है। ये गाइस एक नया चेक है, इसमें मैंने चारों तरफ पहले क्रॉस लाइन दी है, फिर बीच में छोटी छोटी सी लाइन दी है, फिर मैं इनको इसी तरह से कवर अप करना हूँ आउटलाइन देके। बट आउटलाइन आपकी एकदम शार्प होनी चाहिए, एकदम स्ट्रेट होनी चाहिए ताकि आपका पैटर्न हाईलाइट करे। जो बाकी की जो जगह है उसको हम करेंगे इजी तरीके से बोल्ड, ताकि जो हमारा पैटर्न है वो हाईलाइट करे, ठीक है। ये देखो गाइस पूरा पैटर्न ओवरऑल कंप्लीट हो चुका है। और इधर हमने दिए दो बार स्मॉल सर्कल और ये बनाया सुंदर सा फ्लावर का डिज़ाइन, ठीक है। एक एक डिज़ाइन देखो गाइस कितना सुंदर लग रहा है, कितना फाइन लग रहा है। सारा गेम गाइस फिनिशिंग का है। आराम से बनाओ, जल्दबाजी बिल्कुल नहीं है। जितनी आराम से आप पैटर्न को बनाओगे उतना सुंदर आपका पैटर्न नज़र आएगा और गाइस आपके क्लाइंट आपकी तारीफ़ ज़रूर करेंगे। आपको अब दिखाते हैं पूरा ओवरऑल हैंड का डिज़ाइन। देखो यहाँ पर बनाया हमने ग्रूम, जो कि पोर्ट्रेट में है ग्रूम। फिंगर में गाइस मैंने बहुत ही प्यार से मधुबनी फिल की हुई है ताकि फिंगर हमारी हाईलाइट करें और हमारा जो दूल्हा राजा है, जो ग्रूम है, वो बहुत ही सुंदर लग रहा है पोर्ट्रेट स्टाइल में। गाइस ओवरऑल डिज़ाइन कंप्लीट हो चुका है। कैसा लगा है कमेंट करके जरूर बताएं। मिलते हैं बहुत जल्द नई ट्रेनिंग में, नई क्लास में। आप सभी को नमस्कार। Thank you so much guys.